Hello friend, welcome to the channel Pharmacy dictionary. Fruits and vegetable के सीरीज के सीक्वेंस में आज हम बात करने वाले हैं थोड़े से अलग टॉपिक पे, वो है आपका एग्स। ये जो एग्स हैं इसके कई सारे हेल्थ बेनिफिट होते हैं, बट हमारे वीडियो का मकसद ये कतई नहीं है कि जो आप वेजिटेरियन हैं, प्योर वेजिटेरियन हैं, वो इसके बारे में देख करके इसका use करना स्टार्ट करें। ये टोटली आपके विवेक के ऊपर डिपेंड करता है। हमारा मकसद केवल इसके हेल्थ बेनिफिट के बारे में आपको इंट्रोड्यूस करना है। चलिए हम बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट हेल्थ बेनिफिट के पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा इसके दो पार्ट्स के किस किस तरीके से use हो सकते हैं। अगर मैं ये कहूँ कि आपका एक एग आपके नाइन एसेंशियल अमाइनो एसिड की कमी को पूरा करता है तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। अमाइनो एसिड होते क्या हैं? अमाइनो एसिड बेसिकली आपके प्रोटीन के मोनोमर होते हैं, स्मॉलेस्ट मॉलिक्यूल वो होते हैं जिनका use करके आगे जाकर प्रोटीन बनता है और यही प्रोटीन हमारे बॉडी के लिए बिल्डिंग ब्लॉकिंग का काम करता है। सो इसके काफ़ी अच्छे हेल्थ बेनिफिट प्रोटीन के सप्लीमेंट के रूप में हम कर सकते हैं। ऐसे व्यक्ति जो वेट गेन करना चाहते हैं और ऐसे व्यक्ति जो वेट लॉस भी करना चाहते हैं, उनके use करने की टेक्निक को चेंज करते हुए दोनों पर्पस को वो अपना अचीव कर सकते हैं। अगर एक अंडे के बारे में बात करें तो लगभग लगभग ये 6 ग्राम हाई क्वालिटी प्रोटीन को आपको प्रोवाइड करता है। इसे संपूर्ण फूड यानी कि Complete food की संज्ञा भी दी गई है। इसके कई सारे एडवांटेज हैं, उनमें से एक ये है कि अगर आप कंजप्शन ऑफ एग का बॉइल्ड फॉर्म में या किसी अदर फॉर्म में करते हैं, रॉ फॉर्म में करते हैं, तो ये आपके कैटरेक्ट के डेवलपमेंट के चांसेस को काफ़ी कम करता है। कैटरेक्ट यानी कि मोतियाबिंद, आंखों में पर्दे में एक जाली जैसा स्ट्रक्चर जो बनता है, इसे हम कैटरेक्ट करते हैं। तो अंडे के use करने से ये जो पॉसिबिलिटीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। इसमें गुड फैट की मात्रा भी अच्छी होती है, लगभग लगभग इसमें पाँच ग्राम गुड फैट पाए जाते हैं। गुड फैट का क्या मतलब है? हमारी बॉडी में दो तरह के फैट डिपोजिशन हो सकते हैं या उनके टाइप हो सकते हैं। एक होता है आपका गुड कोलेस्ट्रॉल और दूसरा होता है आपका bad cholesterol. So good cholesterol की बात करते हैं तो ये हमारे लिए जो हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन है यानी कि एचडीएल है, इनको ये सप्लाई करता है और बॉडी की डिफरेंट डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स को पूरा करेगा। एक महत्वपूर्ण चीज़ और जो कि शायद आपको जाननी चाहिए कि अगर हम बात करते हैं Vitamin D की, तो Vitamin D तो हमको सूर्य प्रकाश में बहुत सफिशिएंट मात्रा में मिलता है, जिसके प्रेजेंस में हमारी बॉडी के स्किन इसको सिंथेसाइज कर लेते हैं। लेकिन अगर आप डाइट के सोर्स के बारे में बात करेंगे तो बहुत ही कम ऐसे डाइट हैं जिनमें Vitamin D पाया जाता है और उनमें से एक है आपके ये जो एग्जांपल मैं आपको डेमो कर रहा हूँ एग। तो अगर कंजप्शन ऑफ एग का करते हैं तो Vitamin D की कमी आपको धीरे धीरे कम होती जाएगी। That means you are going to get vitamin D in a good amount. अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप इस एग के कितने तरीके से use कर सकते हैं। अभी जो मेरे हाथ में आप एग देख रहे हैं वो रॉ एग है। इसे अगर आप ऐसा use करना चाहते हैं तो इसके कोई खास ज़्यादा एडवांटेज आपको नहीं होंगे, बट यहाँ पे आपको दिखाने के लिए इसे मैं ब्रेक कर रहा हूँ कि यहाँ पे इस एग के दो मेन कंपोनेंट हैं, मेन दो पार्ट हैं। पहला वाला हिस्सा जो आपको येलो कलर में दिख रहा है उसे हम egg Yolk कहते हैं, जबकि दूसरा नीचे व्हाइट कलर का जो आपको सब्सटेंस दिख रहा है ये आपका प्रोटीन का एक टाइप है जिसे एल्बुमिन प्रोटीन कहते हैं। ये दोनों कॉन्स्टिट्यूएंट बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं अलग अलग परफॉर्मेंस को परफॉर्म करने के लिए।
ये जो एग का Yolk है, यानी कि पीला वाला पोर्शन है, वो आयरन का काफ़ी अच्छा सोर्स है। सो ऐसे व्यक्ति जिनमें ब्लड की कमी है, आयरन की कमी है, या किसी other constituent of the blood like haemoglobin की कमी है, तो उसका वो use कर सकते हैं और इसके use करने से उनके बॉडी में आयरन की जो कमी है वो पूरी हो सकती है। जबकि दूसरी तरफ मेरे हाथ में एक और जो आप बॉल देख रहे हैं, ये इसका बॉइल्ड फॉर्म है। इस बॉइल्ड फॉर्म में अगर आप देखेंगे तो दोनों कंपोनेंट जो एग का Yolk और प्रोटीन है वो एकदम से कोएगुलेट हो गए हैं। तो चलिए साथ में ये भी बता दूं आपको कि एग का जो एल्बुमिन पोर्शन है प्रोटीन वाला, वो आपको अगर एज सच रॉ में कंज्यूम करते हैं तो आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम से रिलीफ देगा, एज वेल एज अगर आपको अल्सर है तो वहां पे एक प्रोटेक्टिव लेयर का भी काम करेगा। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि अगर सर्दी ज़्यादा हो गई है तो इस कच्चे अंडे को अगर आप निगल जाएंगे तो आपकी बॉडी में हीट प्रोवाइड करेगा, ये भी कुछ हद तक सही है। अब दूसरी तरफ मैंने जो आपको एक कंपेयर कर रहा हूं, दोनों में देखिए वहां पे आपका जो एग था वो रॉ था, इसलिए आपको लिक्विड फॉर्म में दिखा है, जबकि इसी को मैंने बॉईल कर दिया, अब इसे मैं ब्रेक कर रहा हूं तो इन्हीं दोनों कंपोनेंट का फॉर्म आप अलग देखिएगा, लिक्विड से ये लगभग लगभग सॉलिड में कन्वर्ट हो गए हैं। सो ये जो पीला वाला पोर्शन अभी मैंने रिमूव किया वो एग का Yolk है। इसे अगर आप बॉईल करके कंज्यूम करते हैं तो आयरन की कमी को पूरा कर सकते हैं। और अगर इस प्रोटीन वाले पार्ट को, जिसे हम एग एल्बुमिन कहते हैं, जो कि एक्चुअली में था लिक्विड, हीट के प्रेजेंस में कोएगुलेट हो गया है, तो इसका use करने से आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके के अमाइनो एसिड्स यानी कि प्रोटीन आपको मिलेंगे। साथ साथ जब तक मैं आपको इसको ब्रेक करके डेमो करता हूं, मैं आपको कुछ और भी बेनिफिट एक्सप्लेन कर देते हैं। ये जो एग है इसका कंजप्शन आप करते हैं तो आपके परफॉर्मेंस में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट होगी। परफॉर्मेंस कहने का मतलब आपके फिजिकल परफॉर्मेंस से है, जो लिथार्जी फैटिक की प्रॉब्लम है इससे भी आप दूर हो सकते हैं, और आपकी बॉडी में आयरन की कमी हो रही हो तो उसको भी पूरा सप्लीमेंट्री के रूप में पूरा कर सकता है। जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो सकती है किसी भी डाइट के इम्प्रॉपर इंजेक्शन की वजह से, तो वहाँ भी आपको ये एक काफ़ी काफ़ी अधिक मात्रा में सपोर्ट कर सकता है। ये ब्लड के अंदर ब्लड के प्यूरिफिकेशन के लिए जो इंपॉर्टेंट केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं उनको भी सप्लाई सप्लाई करके मदद करता है। और मैंने जैसे कहा कि आपके ब्रेन के हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है, कैटरेक्ट की प्रॉब्लम से भी दूर कर सकते हैं। तो ये एक एक ऐसा फूड है जिसका use अगर हम सही मात्रा में करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट मिलेगा। आपने टीवी में एक ऐड तो सुना होगा, संडे हो या मंडे रोज खाओ वनडे। थोड़ा सा इसको चेंज करने की आवश्यकता है। क्यों देखना संडे, क्यों देखना मंडे, जब मन करे तब खाओ ना अंडे, क्योंकि ये एक ऐसा फूड है जो आपकी बॉडी में प्रोटीन की कमी को बहुत अच्छे तरीके से पूरा कर सकता है। अगर आप वेट गेन करना चाहते हैं तो भी आपकी सपोर्ट करेगा, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो भी आपकी ये मदद करेगा। अगर आप इसे बॉयल use करते हैं तो आपको एक ब्रेकफास्ट का अच्छा ऑप्शन दिखेगा। अगर आप इसे रॉ use कर सकते हैं तो बॉडी बिल्डिंग में आपको सपोर्ट मिलेगा, साथ ही साथ आपको अल्सर की प्रॉब्लम से रिलीफ भी मिलेगा। इसके अलावा इसका जो भी आप फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहें, चाहे आप इसे अनबॉइल्ड फॉर्म में और आधा बॉइल्ड फॉर्म में use करना है जिसे हम लोग पोच बोलते हैं, उसके फॉर्म में भी use करें तो आपको एडवांटेज तो पक्का है। So friend, that's all for the day. Thank you so much for watching this video. उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी जो सीरीज है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल के अंतर्गत वो ये चीज़ें काम आ रही होंगी। हमने पहली बार किसी नॉन वेजिटेबल सोर्स को यहाँ पे ऐड किया हुआ है, लेकिन इसका मकसद प्योरली और प्योरली आपको इसके हेल्थ बेनिफिट के बारे में इन्फॉर्म करना है। तो अपना ख्याल रखिएगा और हर एक वो चीज़ों को use करें जो नेचुरल सोर्स से हमें मिलता है। इससे आप जो एलोपैथिक मेडिसिन हैं या किसी भी तरह के केमिकली मॉडिफाइड मेडिसिन हैं, इनसे आप बच के रह सकते हैं। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखिएगा।